Hello friends, this is Jyoti Verma. Today I am going to start with a question paper of Learning and Teaching. Learning and Teaching का मई जून 2019 का ये question paper है second semester IP university का और इसका पेपर कोड है B.ed 102। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं प्रीवियस ईयर का question paper. जिस तरीके से पहले का question paper का पैटर्न था उसके हिसाब से आपको फाइव क्वेश्चंस शॉर्ट वाले अटैम्प्ट करने होते थे और उसके बाद बाकी क्वेश्चंस आपको लॉन्ग अटैम्प्ट करने होते थे, मतलब तीन क्वेश्चंस। लेकिन अब का पैटर्न चेंज हो गया और आपके ऑनलाइन एग्जामिनेशंस हो रहे हैं तो आपको सिर्फ लॉन्ग क्वेश्चन और वो भी थ्री क्वेश्चंस ओनली अटैम्प्ट करने होते हैं। तो इसके अंदर से आप आइडिया ले सकते हैं कि किस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं आपके एग्जाम्स में। अगर शॉर्ट क्वेश्चंस की बात करें तो आपको एट या नाइन क्वेश्चंस में से कोई भी पाँच क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने होते हैं। पांच क्वेश्चंस आपके पाँच पाँच नंबर के होते हैं, यानी कि फाइव फाइव मार्क्स के, यानी कि ट्वेंटी फाइव मार्क्स के आपके फाइव क्वेश्चंस होते हैं। जिसके अंदर आपका फर्स्ट क्वेश्चन है what is the difference between growth and maturation. तो ग्रोथ एंड मैचुरेशन के अंदर आपको, जैसा कि आपने साइकोलॉजी के पेपर में लास्ट ईयर लास्ट सेमेस्टर जो आपका चाइल्डहुड एंड ग्रोइंग अप का पेपर था उसके अंदर भी आपने इस क्वेश्चन को अटैम्प्ट किया होगा ग्रोथ एंड मैचुरेशन के बारे में। आगे है आपका next question, what do you mean by cognition and what is its role in learning. यानी कि अनुभूति से क्या अभिप्राय है, यानी कि जो आपकी कॉग्निशन आप, आपका संज्ञान होता है उसका क्या मतलब है और सीखने में इसकी क्या भूमिका है, मतलब ये किस तरीके से अपना रोल निभाती है हमें कुछ भी सिखाने के लिए या हम किस तरीके से इसका यूज़ करते हैं सीखने के लिए। थर्ड है आपका write the characteristics of well adjust person, मतलब एक अच्छी तरीके से समायोजित व्यक्ति की विशेषताएं लिखिए। मतलब जो एक वेल एडजस्ट पर्सन होता है उसकी आपको इसमें विशेषताएं लिखनी है। नेक्स्ट है डी क्वेश्चन आपका फोर्थ, जिसमें है write a note on motivate and incentive. तो इसके अंदर आपको प्रयोजन एवं प्रोत्साहन पर एक नोट लिखना है। ई है आपका fifth question, describe the relationships between development and learning, यानी कि विकास और अधिगम के बीच संबंध का वर्णन करें, यानी कि डेवलपमेंट क्या है और अधिगम क्या है, तो इन दोनों के बीच का आपको रिलेशनशिप बताना है। एफ यानी कि सिक्स्थ क्वेश्चन है आपका इसके अंदर short question, what do you mean by nature of adjustment in the context of learning and teaching. तो इसके अंदर आपको लिखना है शिक्षण और अधिगम के संदर्भ में समायोजन की प्रकृति से आपका क्या अभिप्राय है।
आगे है आपका जी, जिसमें है what is the need of motivation, मतलब क्या ज़रूरत पड़ती है आपको मोटिवेशन की, प्रेरणा की। To promote learning among the learners, यानी कि विद्यार्थियों के अधिगम प्रेरित करने हेतु प्रेरणा की क्या आवश्यकता पड़ती है, हम किस तरीके से विद्यार्थियों को, लर्नर्स को प्रेरित कर सकते हैं कुछ भी सीखने के लिए। एच है आपका इसके अंदर एट क्वेश्चन जो है, a teacher acts as a transmitter of knowledge as well as a learner how. एक शिक्षक जो है वो ज्ञान हस्तांतरित करने के साथ साथ, मतलब ज्ञान को जो वो स्टूडेंट को ट्रांसफ़र करता है उसके साथ साथ एक शिक्षार्थी के रूप में किस तरीके से वो करता है, कैसे करता है, ये आपको इसके अंदर लिखना है। तो ये थे आपके कुछ शॉर्ट क्वेश्चंस। अगर आपका ये वाला पैटर्न इस बार होता है तो आपको इस पैटर्न से देना है, अदरवाइज़ अगर आपका ऑनलाइन मोड है तो आपको सिर्फ लॉन्ग क्वेश्चन ही अटैम्प्ट करने होंगे जो हम आगे डिस्कस करने वाले हैं। बाकी शॉर्ट क्वेश्चंस को मिलाकर भी आपका एक लॉन्ग क्वेश्चंस बनता है, तो आपको इन्हें भी देखना चाहिए क्योंकि इससे आपको एक आइडिया हो जाता है कि किस तरीके से दो या थ्री क्वेश्चंस को मिला के एक बड़ा क्वेश्चन जो एग्ज़ाम पैटर्न डिसाइड करते हैं उसको बनाते हैं, वो किस तरीके से इसको लिखते हैं। आगे सेकंड क्वेश्चन है आपका। सेकंड क्वेश्चन में define teaching and learning, how are both terms inter related, what is their relevance to each other. तो इसमें है शिक्षण और अधिगम को परिभाषित करें। सबसे पहले आप शिक्षण को परिभाषित करेंगे, उसकी परिभाषा देंगे, उसके बाद आप क्या करेंगे, अधिगम की परिभाषा देंगे। तो इन दोनों को परिभाषा, और आपको कम से कम दो दो परिभाषाएं लिखनी है क्योंकि आपको मैंने पूरा कंटेंट क्लियर करवाया हुआ है यूट्यूब पर और उसको आपको ढंग से ईजिली, मतलब आप इजी वे में समझाया हुआ है। आप मेरी वीडियोस को देखकर टीचिंग एंड लर्निंग की प्लेलिस्ट में जाकर वीडियोस देख सकते हैं। ईजिली मैंने सारी चीज़ों को एज इट इज़ बताया हुआ है एज अ लॉन्ग क्वेश्चन। तो इसमें पहले आप शिक्षण और अधिगम को परिभाषित करेंगे, दोनों में परस्पर अंतः संबंध कैसे है, मतलब ये दोनों आपस में किस तरीके से इंटर रिलेट करते हैं, एक दूसरे के लिए उनकी क्या प्रासंगिकता है, और इसका आपको रेलेवेंस भी लिखना है। नेक्स्ट आप इसी के अंदर चॉइस देखेंगे, memory is the mental person which involves really previously learner learned knowledge, experience of skill, justify the statement. तो इसमें है मेमोरी पर मानसिक व्यक्ति, मेमोरी वह मानसिक व्यक्ति है जो जिसमें वास्तव में पहले से सीखा ज्ञान, अनुभव या कौशल शामिल है। इस कथन को प्रतिपादित करें। तो ये एक आपका लॉन्ग क्वेश्चन है। इन दोनों में से आपको कोई भी एक क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है इस पैटर्न के हिसाब से। अदरवाइज आपके अगर ऑनलाइन एग्जाम्स होते हैं तो आपको एट क्वेश्चंस आएंगे, एट में से आपको कोई भी थ्री करने होंगे। तो आपको जस्ट इससे क्वेश्चन को किस तरीके से क्रिएट किया जाता है उसकी आपको एक तरीके से नॉलेज इसमें से मिल जाएगी। थर्ड है आपका इसके अंदर how do you How do interrupt, इसके अंदर है आपका give a detailed explanation and education in implication of both. Next इसी में चॉइस है आपकी how to experiential learning and relation and metacognitive facilitate construction of knowledge, तो आपको इसके अंदर कंस्ट्रक्शन ऑफ नॉलेज लिखना है। फोर्थ है आपका इसके अंदर define intelligence example the theory of multiple intelligence, तो आपकी जो थर्ड सेमेस्टर में मल्टीपल इंटेलिजेंस की थ्योरी है उसको आपको इसके अंदर परिभाषित करना है, तो आप इसके अंदर थ्योरीज को लिख सकते हैं जो भी आपको उस समय पर याद हो। नेक्स्ट है intelligence of a person और group can be assessed how, किसी व्यक्ति का समूह की बुद-, जो बुद्धिमत्ता का आकलन किया जा सकता है कैसे, किसी का भी जो इंटेलिजेंस है उसको एनालाइज किस तरीके से किया जा सकता है, असेस किस तरीके से किया जा सकता है। फिफ्थ क्वेश्चन है give the type of unconscious methods which a person uses for adjustment, यानी कि समायोजन के लिए एक व्यक्ति द्वारा उपयोग किए जाने वाले अवचेतन अवस्था के तरीकों के प्रकारों का वर्णन कीजिए। नेक्स्ट है आपका इसमें explain in detail Cattell's trait theory of personality, Cattell के व्यक्तित्व के सिद्धांत की विस्तार से व्याख्या कीजिए, जैसा कि यह आपका थर्ड या फोर्थ यूनिट का फोर्थ यूनिट का यह आपका टॉपिक है। सो फ्रेंड्स यहाँ तक हमारे सारे क्वेश्चंस क्लियर हो गए। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। Thank you so much friends for watching this video. मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करें।